ज्यादातर लोग ये मानते हैं, हमारे इंस्टेंट पोल में ज्यादातर लोग ये कह रहे हैं कि भाई बीजे BJP के खिलाफ, प्रधानमंत्री के खिलाफ कांग्रेस के पास कोई ठोस एजेंडा नहीं है, इसलिए इस तरह की बातें हो रही है। आप आरक्षण का मसला उठा रहे हो, जबकि आरक्षण न तो BJP के एजेंडे में है, उसको खत्म करना है, उसमें संशोधन करना, ये BJP के एजेंडे में नहीं है, उसके बावजूद आप एक भ्रम फैला रहे हो कि भाई BJP आरक्षण खत्म करने वाली।
नहीं देखिए सर, भ्रम फैलाने की बात नहीं है।
हाँ।
जब आप संविधान बदलने की बात कर रहे हो, आपके अधिकृत प्रत्याशी बात कर रहे हैं।
हाँ,
मेरे पास एक वीडियो है, आप कहेंगे तो मैं प्ले कर दूंगा। मनमोहन वैद्य जी का वीडियो है, बयान है उनका। आपके आचार्य प्रमोद कृष्णम जी का वीडियो वायरल है।
अरे तो प्रमोद कृष्णम का क्या क्या की क्या स्टैंडिंग है भाई?
तो आप भाई संविधान बदलना क्यों चाहते हैं?
वो ना तो पार्टी में है और ना ही उनका कोई इतने बड़े नेता है प्रमोद कृष्णम।
भाई वो एक समर्थक हैं, देखिए वो समर्थक हैं मोदी जी के, मैं समझता हूं उनके कार्यक्रम में गए हैं, बिल्कुल समर्थकों की।
समर्थकों की राय से, समर्थकों की राय, नेताओं की राय हो, इसको इसको ऐसे नहीं माना जा सकता ना Dushyant Nagar.
चलिए चलिए मैं आपकी बात से मैं मान लेता हूं, लेकिन फिर भी आप संविधान क्यों बदलना चाहते हैं? संविधान में क्या दिक्कत है?
भाई संविधान कोई पहली बार बदलना, संविधान बदलना, संविधान में संशोधन नहीं हुआ है क्या?
आरएसएस आरएसएस भाजपा आरएसएस 1948 से
कितने आप आप तो जानते हैं ना कि कि भाई संविधान संशोधन की प्रक्रिया होती है, संशोधित होते रहते हैं, संविधान में तो बदलाव होता रहता है ना।
सर संशोधन और
संविधान बदलना, संविधान खत्म करना दोनों एक ही चीज तो नहीं है ना। और मैं क्यों मान लूं कि अगर संविधान बदलने की अगर किसी ने ए बी सी डी किसी आदमी ने बात भी कर दी, इसका मतलब संविधान खत्म कर देंगे या आरक्षण खत्म कर देंगे, ये कैसे इसका मतलब मान लिया जाएगा?
सर संशोधन करने के लायक बहुमत तो इनके पास अब भी था, लेकिन ये कह रहे हैं हमें संविधान बदलने के लिए बहुमत चाहिए, 400 प्लस सीटें हमें चाहिए।
हाँ। हाँ, और, और नहीं अगर मोदी, और तो आप इस बात को क्यों नहीं मान रहे हैं जो मोदी जी खुद कह रहे हैं आगे से कि भाई आरक्षण, उनको आरक्षण बचाना है, आरक्षण रखना है, इसलिए उनको 400 सीटें चाहिए।
तो वो ये बात इंगित करता है कि भाई ये
अभी आज ही टाइम्स ऑफ इंडिया के को एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि हमें 400 सीटें इसलिए चाहिए क्योंकि हम चाहते हैं कि इस देश में आरक्षण बना रहे और, और उसका आरक्षण जो एससी एसटी ओबीसी का आरक्षण है उसको काट के मुसलमानों को ना दिया जाए, इसलिए 400 सीटें चाहिए।
देखिए देखिए
इसको भी मान लेना चाहिए। जब आप बयानों को ही मानेंगे तो इसको भी मानने में क्या बुराई है?
देखिए लगातार जी देखिए लगातार विपक्ष की तरफ से मांग होती रही कि आप जातिवार जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक करिए, आप Caste Census कराइए, आप इकोनॉमिक सर्वे कराइए, आप ओबीसी की हिस्सेदारी उनकी संख्या के आधार पर दीजिए।
हाँ।
तो इनका कोई जवाब ही नहीं आया। ये तो गोलमोल बात करते थे और Caste Census कराने को तो ये देश के मूलभूत
हम्म
नहीं, गोलमोल गोलमोल बात आप कर रहे हैं।
ढांचे में के खिलाफ बोल रहे थे।
देखिए गोलमोल गोलमोल बात आप कर रहे हैं।
आपने तो नहीं कहा एक बार भी भाई, आप लगता नहीं है, लगता नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी ओबीसी को उसका हक देना चाहती है।
Dushyant भाई, Dushyant Dushyant भाई,
अगर हक देने का इनका इरादा होता तो Caste Census के आंकड़े सार्वजनिक करने में क्या दिक्कत थी?
हम्म नहीं, Caste Census, हाँ हाँ साजिया जल्दी से जवाब खत्म करिए, समय कम है।
आपने क्यों नहीं करे? और जब आपको पढ़ना था कर्नाटक में, फिर आपने वापस इसको क्यों ले लिया?
हाँ
आप बताइए, वो तो आपकी राजनीति रही है। और दूसरी बात मैं आपको कहना चाह रही हूँ, तेलंगाना प्रदेश की जो कांग्रेस समिति के अध्यक्ष ने जो ऑफिशियल हैंडल से जो झूठा वीडियो भेजा है, जिसको फैब्रिकेट किया गया है, तोड़ा मरोड़ा गया है, वो किस मंशा से किया गया है? या किसी बात का आपको इतना ज्यादा खौफ है कि सिर्फ भ्रम फैलाना, झूठ फैलाना, और उसी के आधार पर आपको लगता है कि थोड़ी बहुत जो इज्जत आपको बचा के रखनी है और जिल्लत से आपको रुसवाई चाहिए जो चार जून में आपके भाग में लिखी है, आपको इसके लिए झूठ का इस कदर
हम्म
हमारे भाग्य में विजय लिखी है।
सहारा लेना पड़ेगा। इस बात को अब आपके ऑफिशियल ट्विटर के हैंडल से, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से डिलीट।
ठीक है, ठीक है, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। समय हमारे पास इतना ही था, समय हमारे पास इतना ही था। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में भाग लेने के लिए। और इस समय जो हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं ये गुवाहाटी की तस्वीरें हैं जहां पर कि गृह मंत्री अमित शाह का रोड शो चल रहा है। और मूड मीटर में अब वक्त है आज के विनर का, आज जो चार लकी वोटर हैं उनके नाम अनाउंस करने का। तो जरा जल्दी से नाम दिखा दीजिए जो चार आज के चार लकी वोटर हैं। और उसके पहले उसके पहले जरा तीसरे सवाल का एक रुझान भी दिखा दीजिए कि क्या लोग कह रहे हैं। हमने सवाल किया था कि क्या BJP की सत्ता वापसी से आरक्षण की नीति को खतरा है, और ये हमने सवाल इसलिए किया किया था क्योंकि आपको पता ही है कि ये मुद्दा उठा उछा उछाला जा रहा है, कहा जा रहा है कि अगर BJP वापस आ गई तो आरक्षण को खत्म कर देगी। लोग क्या कह रहे हैं? लोग कह रहे हैं कि नहीं, मोदी का होना ही आरक्षण की गारंटी है। ऐसा मानने वाले लोग करीब करीब साढ़े इक्यासी फीसदी लोग हैं और पंद्रह फीसदी लोग मानते हैं कि ये सब सब चुनावी शगुफा है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। तो।